आज हम लेके आया हैं यह मीनी एर पंप इससे आप अपने बाइक बाइसिकल कार या फुटबॉल किसी में भी हवा भर सकते हैं यह बहुत ही छोटा और लाइट वेट है और हम आज हम इसका टेस्ट भी करेंगे और दिखेंगे कि यह यूज करने के लिए अच्छा है यह सही नहीं है मैं लोकल मार्केट से लेके आया हूँ इसे लेकिन अगर आप इसे ओनलाइन खरीदना चाहोगे तो इसकी लिंक में डिस्किप्रिसन में दे दूंगा और वहां से 500-300 रुपे के आसपास मिल जाता है और मैंने यह लोकल मार्केट से लिया है 130 रुपे में चले इसे खोलते ह इसके अंदर आपको एक जिप टाइम मिलेगी फुटबॉल में हवा बने के लिए एटेच्मेंट मिलेगा और यह एक्स्ट्रा वासर मिलेगा अगर इसका वासर खराब हो जाए और प्रेशर ना बना पाए तो इसको रिप्लेस करना पड़ेगा और यह है पंप बिल्कुल ही कॉम्पेक्ट डिजाइन है इसको यहां से निकालना है यह इसका हैंडल है और यह स्टेंड है साइकल में फिट करने के लिए इसको साइकल के उपर फिट कर सकते हैं यह डिटेजेबल हैं यहां से निकल जाता है पिल्हाल मेरे पास साइकल नहीं है मैंने सिर्फ बाइक के लिए लिया है इसको मैं निकल दूंगा यह डारेक्ली साइकल पर फिट हो जाता है कोई ज्यादा जंजट नहीं है और यह पाउं रखने के लिए है यह वाला नोजल बाइक स्कूटर इसके लिए है और यह वाला एटेजमेंट साइकल के लिए है इसको ऐसे लगा देना है साइकल के लिए और यह क्लिप खॉलके वो साइकल के नोजल के Sum for 2 कर देना है और उसके बाद ये बंद करके इसकी हवा बरनी है लेकिन ये मेरे लिए नहीं है अभी हम ये मीटर से चेक करेंगे कि ये पंप कितना एफिसियंट है, कितनी अच्छी हवा बर सकता है और कैसे वर्क करता है ये है मेरा ओल्ड पल्सर, बहुत दिनों से पढ़ा रहा है इसकी हवा चेक करेंगे और इसको भर के चेक करेंगे कितना एफिसियंट है या नहीं ये पंप फिलहाल अभी टायर का प्रेशर है 20 अभी इसमें हम हवा बरेंगे अभी बरेंगे अभी इसका प्रेशर है 25 बड़े वाले पंप से ये बहुत ही अनकमपोटेबल है इतना आसान नहीं है बड़ा वाला पंप इससे ज्यादा कमपोटेबल और एफिसेंट होता है लेकिन इसका साइज देखो कितना छोटा है ये घर में रखने के लिए नहीं है लेकिन राइड के लिए है ये अपनी बेग में आप रख सकते हो कहीं भी रख सकते हो या फिर अपने टूल बॉक्स में अपनी बाइक के डिक्की में पैनियर में कहीं भी आप रख सकते हो ये राइड के लिए बहुत अच्छा है ज्यादा कमफोटेबल और एफिसेंट नहीं है लेकिन आप राइड के लिए छोटा सा पंप केरी करना चाहते हो ये बहुत अच्छा है अपके लिए आप इसे ले सकते हो